अच्छा, Kalki मूवी में ये बड़ा सा स्टेच्यू क्यों दिखाया गया है और क्या आपको पता है कि Bhairava के पीछे का ये स्टेच्यू इसका रेफरेंस था? और क्या आपने बाहुबली की ये तलवार कहीं नोटिस की? तो भैया ऐसी बहुत सारी hidden details पर हम आज के इस वीडियो में बात करने वाले हैं। बाकी मैं आपको पहले ही बता दूं कि ये एक डिस्टोपियन वर्ल्ड में सेट मूवी है एंड ये पूरा वर्ल्ड इन लोगों ने खुद अपने हाथों से क्रिएट किया है। यहाँ की हर चीज इन्होंने अपने हाथों से बनाई है। तो इसका मतलब है कि फिल्म में दिखने वाली हर चीज, हर एलिमेंट किसी न किसी वजह से फिल्म में डाला गया है, वो कहीं भी किससे भी कनेक्ट हो सकता है। तो इसीलिए मेरी आपसे रिक्वेस्ट है कि कमेंट में ज्यादा बुद्धि न बांटें। So let's start the video. Detail number one, तो मूवी की स्टार्टिंग में एक सॉन्ग आता है जिसमें कि अश्वत्थामा का कैरेक्टर भगवान को बुलाता है धर्म की रक्षा के लिए। साथ ही इस गाने में धरती पर हो रहे अधर्म के कुछ विजुअल्स भी दिखाए जाते हैं, बट जब ईश्वर नहीं आते तो वो भी एक मंदिर जैसी जगह में चला जाता है। सो यहाँ अगर हम नोटिस करें तो इस गाने की शुरुआत अश्वत्थामा के सिर के निशान से होती है, जहां पर उसकी मणि थी, और सेम इस गाने का एंड भी उसके उसी निशान में घुसकर होता है। सो इसका मतलब है कि धरती पर हो रहे इस पूरे अन्याय को लोगों के बीच रहकर अश्वत्थामा देख रहा था और भगवान विष्णु के Kalki अवतार की प्रतीक्षा में था। बट जब वो नहीं आए तो वो भी थक हार कर एक मंदिर में चला गया। बाकी अब उस गाने में हम आज के समय हो रहे अधर्म को भी देख सकते हैं, साथ ही सालों साल पहले हुए नरसंहार को भी, जब हिटलर ने लाखों लोगों की हत्या की थी, तो उस महाविध्वंस के सीन्स भी हम उस सॉन्ग के विजुअल्स में देखते हैं। लेकिन भाई इतना सब होने पर भी Kalki जन्म नहीं लेते। अब because वो कलयुग के चरम पर जन्म लेंगे, जो कि अभी तो नहीं आया है। बट भाई क्योंकि फिल्म अट्ठाईस सौ अंठानवे की है तो तब ये सब हो चुका है, वायु में विष भी मिल चुका है और गंगा भी सूख चुकी है। मतलब भाई मानना पड़ेगा नाग अश्विन को, उन्होंने जब सिर्फ एक गाने से इतनी लेयर्स मूवी में जोड़ी हैं तो आगे तो क्या क्या होने वाला है आप सोच भी नहीं सकते। डिटेल नंबर टू, तो इस सीन में जब पहली बार फिल्म का वर्ल्ड दिखाया जाता है तो यहाँ पर अट्ठाईस और यहाँ पर अंठानवे लिखा हुआ है। अब because film इसी समय की है तो इसीलिए वैसे यहाँ पर छह हजार ईयर्स आफ्टर कुरुक्षेत्र भी लिखा हुआ है, जिसका मतलब है कि ये महाभारत वॉर जो कि कुरुक्षेत्र के ही मैदान में हुई थी उससे छह हजार साल बाद की जगह है। डिटेल नंबर थ्री, इस सीन में इस ट्रक से राया अपना हाथ बाहर झुलाती है जहां उसे एक फूल मिलता है और नेक्स्ट शॉट में हम उसे उसके हाथ में खिलता हुआ देखते हैं। मतलब कि एक मरा हुआ फूल राया के हाथ में खिल उठता है। तो भैया ये सीन मर्ज होता है उस सीन से जब राया से अश्वत्थामा को मणि मिलती है, जिससे कि बिल्कुल खत्म पड़ा अश्वत्थामा, जिसका कि शरीर मरा हुआ था, वो खत्म हो रहा था, वो भी एक नए पुष्प की भांति खिल उठता है और उसमें ऊर्जा का संचार हो जाता है। मतलब डेफिनेटली तारीफ करनी पड़ेगी डायरेक्टर साहब की। भाई एक छोटे से कैरेक्टर के सीन्स भी ऐसे लिखे गए हैं और ऐसे जोड़े गए हैं कि सब कुछ एक पजल के जैसा महसूस होता है, जहां सब कुछ एक दूसरे से जुड़ा हुआ है। डिटेल नंबर फोर, सो इस सीन में ये भाई बहन में से ये भाई रोमी को कहता है कि मैं तो वन मिलियन यूनिट्स लेकर पक्का चला जाऊंगा कॉम्प्लेक्स।
मिलियन यूनिट्स इकट्ठा करके मैं तो पक्का अंदर चला जाऊंगा।
सो ये डायलॉग इस चाइल्ड कैरेक्टर के लालच को सिग्निफाई करता है कि कैसे उसके अंदर कॉम्प्लेक्स जाने का लालच है दूसरे लालची लोगों की तरह, including Bhairava. So next scene में जब बाउंटी हंटर लड़कियों को पकड़कर बेचने की बात करता है तो ये लड़का उससे पूछता है कि मैं लड़की लाकर दूं तो कितने यूनिट्स मिलेंगे, और फिर वो राया की ओर इशारा करता है। हालांकि तब तक तो वो वहां से गायब हो जाती है, बट भाई ये दोनों सीन हमें इस चाइल्ड कैरेक्टर के लालच को दिखाते हैं, जिससे कि वो अपने सिस्टर तक को बेचने को तैयार है।
भैया भैया, अगर मैं लड़के लाके दूं तो कितने यूनिट्स दोगे?
Detail number five, illusion create करना, जो कि वीरम इस ट्रक में क्रिएट करता है, क्योंकि भाई वो यहाँ पर एक साथ डबल स्विच ऑन करता है। एंड ऐसा सेम इल्यूजन हम शंबाला में भी देखते हैं, जो कि बाहर के लोगों से उसे गुप्त और सुरक्षित रखता है। डिटेल नंबर सिक्स, अब ये डिटेल मेरी सबसे फेवरेट डिटेल है, क्योंकि भाई डिटेल ही ऐसी है। सो ashwathama जब उत्तरा के न्यूबॉर्न बेबी को पेट में ही मार देता है तो इसके बाद हमें ये सीन दिखाया जाता है, जो कि उसी सीन का एक तरह से कॉल बैक था। अब बिकॉज वहां भी वो एक नए जीवन को काफी क्रूरता से खत्म कर देता है और यहाँ भी इस पौधे को अपने पैरों से रौंद कर बड़ा होने से पहले ही खत्म कर देता है। डिटेल नंबर सेवन, श्री कृष्ण की जब एंट्री होती है, जब उन्हें कुरुक्षेत्र में दिखाया जाता है तो उनके पीछे से सूरज की लाइट आ रही होती है, जो कि पॉजिटिव एनर्जी का सिंबल है, लाइक अ गॉड, जो कि वो है भी। डिटेल नंबर एट, सो इस सीन में हम इनके पीछे से लाइट को आते हुए देखते हैं, जो कि इन लोगों की उम्मीद को सिग्निफाई कर रहा है। अब तुम्हें तो पता ही है कि रूमी यहाँ पर कल्कि की माँ को ढूंढने आया है, जिसकी कि उसे उम्मीद है कि उसे काशी में जरूर मिलेगी। और काशी को देखने के बाद हमें उनके पीछे से वो लाइट आती हुई दिखती है, जो कि उसकी उम्मीद को सिग्निफाई कर रही थी। डिटेल नंबर नाइन, सो इन लड़कियों को जिस रूम में बाउंटी हंटर डालता है उसमें रेड लाइट दिखती है, जो कि इंडिकेट करती है खतरे को, यानी कि अब ये सारी लड़कियां खतरे में हैं। डिटेल नंबर टेन, सो जब पहली बार कॉम्प्लेक्स के दरवाजे खुलते हैं तो कमांडर मानस से पहले उसके शेर को दिखाया जाता है। तो अब यहाँ इस सीन में डायरेक्टर हमें कमांडर मानस के बारे में बताता है कि वो कितना खूंखार और निर्दयी आदमी है, जो किसी पर दया नहीं करता, एक शेर की तरह। बाकी शेर को कमांडर मानस ही कंट्रोल करता है और उसके सिर पर एक रेड मणि जैसा कुछ है, जो कि डेफिनेटली कमांडर मानस का ही साइन है, क्योंकि वो भी जब कभी अपनी पावर का यूज करता है तो उसकी पावर रेड फॉर्म में ही दिखाई गई है। डिटेल नंबर इलेवन, सो इस लड़की के मरने के बाद कॉम्प्लेक्स के गेट अपने आप बंद हो जाते हैं। अब क्योंकि कमांडर मानस एक प्रेग्नेंट लड़की की न्यूज सुनकर बाहर आया था ताकि उसे वो लड़की मिल जाए जिसमें यास्किन का फॉर्मूला डेढ़ सौ दिन तक सर्वाइव कर सके, इसी उम्मीद से वो आया था और इसीलिए कॉम्प्लेक्स के दरवाजे खुले थे। बट फिर उसके मरने के बाद कॉम्प्लेक्स के दरवाजे भी बंद हो गए, क्योंकि ले जाने लायक तो कोई बचा ही नहीं। कुल मिलाकर कॉम्प्लेक्स के दरवाजे इस उम्मीद में खुले थे कि जो यास्किन को चाहिए वो मिल गया और उसके वेलकम में वो गेट खुले थे। मगर जब वो लड़की मारी गई तो गेट भी उम्मीद हार कर बंद हो गए। डिटेल नंबर ट्वेल्व, सो रूमी जब इस लड़की के मरने के बाद काशी के बाकी लोगों को और मानस को भगवान के आने की बात बोलता है, जो कि इस अंधकार भरे वर्ल्ड में उम्मीद की एक किरण की तरह है। सो इस सीन में उसके पीछे सूरज आ जाता है, जो कि यहाँ पर इन सभी लोगों में एक उम्मीद की तरह है, जहां से कि इन सब लोगों को उम्मीद मिल रही है, इन जिसका साइन ये पीछे से आती लाइट है। डिटेल नंबर थर्टीन, सो जब इस बंदे की इंफॉर्मेशन बुज्जी द्वारा होलोग्राम फॉर्म में दिखाई जाती है और इसका स्टेटस जो कि पॉसिबली रिबेल है, तो उसी वर्ल्ड को वहां से काफी क्रिएटिव तरीके से prabhas की एंट्री में दिखाया जाता है, जो कि आप यहाँ पर नोटिस कर सकते हो, रिबेल स्टार। अब क्योंकि इसी नाम से prabhas अन्ना को जाना जाता है। डिटेल नंबर फोर्टीन, अब जब Bhairava की एंट्री होती है तो इससे पहले वो सो रहा होता है और बुज्जी उसे उठाकर बाहर फेंकता है, न कि Bhairava खुद जंप करता है। एंड भाई वो इसीलिए एंट्री के जस्ट बाद दोबारा लेट जाता है, क्योंकि भाई को तो बिल्कुल मूड नहीं है अभी उठने का और न ही लड़ने का। वो तो बुज्जी यूनिट्स के लिए जबरदस्ती उसको फोर्स करता है। डिटेल नंबर फिफ्टीन, अब जब Bhairava बुज्जी से कोई बढ़िया गाना लगाने को बोलता है तो वो इस मंत्र से सिमिलर संगीत प्ले करता है।
नैनं छिन्दन्ति शस्त्राणि नैनं दहति पावकः न चैनं क्लेदयन्त्यापो न शोष्यति मारुता। आत्मा को न शस्त्र काट सकता है, न आग जला सकती है।
एंड भाई सीरियसली ये सॉन्ग बिल्कुल फिट बैठता है जिस तरह की लड़ाई Bhairava लड़ता है अपने मल्टीपल इल्यूजन्स बनाकर, जहां उसे न तलवार काट सकती है और न ही आग जला सकती है, बिल्कुल एक आत्मा की तरह। डिटेल नंबर 16, सो Bhairava जब इस बाउंटी हंटर से लड़ता है तो वो बुज्जी को बोलता है कि तुमने मेरे शूज चार्ज क्यों नहीं किए।
इन शूज को चार्ज करना था ना।
तुम्हारे शूज तुम चार्ज करो।
भाई इसका मतलब है कि इस टाइम उसके एडवांस शूज में बैटरी नहीं है, वो बिना काम के हैं, टोटली वेस्ट। एंड ये रेफरेंस है उसके कर्ण होने का, क्योंकि कर्ण को भी श्राप था कि जब तुम्हें अपनी शक्तियों की सबसे ज्यादा जरूरत होगी तब तुम उन्हें भूल जाओगे, वो तुम्हारे किसी काम नहीं आएंगी। बाकी जब Bhairava ashwathama से लड़ता है तब भी उसका पैर फंस जाता है, जो कि रेफरेंस था उसको मिले दूसरे श्राप का कि युद्ध के वक्त तुम्हारे रथ का पहिया धरती पकड़ लेगी। डिटेल नंबर 17, सो इस सीन में जब ये रिबेल सिटी मारता है तो Bhairava कहता है कि बुज्जी देखा मेरे भी फैंस हैं। तब बुज्जी कहता है कि हाँ हैं, रिबेल्स हैं।
मुझे देखा ना, मेरे भी फैंस है।
हाँ है, रेबल फैन।
सो, अब prabhas के फैंस को तो पता ही है कि उनके फैंस को रिबेल्स ही बोला जाता है एंड ये prabhas की रियल लाइफ से उठाई गई लाइन है। डिटेल नंबर 18, सो यास्किन जब साइंटिस्ट को ये कहकर मारता है कि इस सीरम में तुम्हारे डिफेक्ट का सॉल्यूशन है, पैसे और भगवान के नाम पर लड़ने वाले मनुष्य पैदाइशी डिफेक्टेड हैं, और फिर वो कहता है कि डरो मत, एक नया युग आ रहा है।
डरो मत, एक नया युग आ रहा है।
सो यास्किन की इस बात पर अगर हम ध्यान दें तो वो एक नया युग लाना चाहता है और सबको पता है कि एक नया युग एक नई सिविलाइजेशन के आने से आता है। तो यास्किन अपने फॉर्मूले से एडवांस ह्यूमन या एक नई सिविलाइजेशन बनाना चाहता है जो कि इन तुच्छ चीजों के लिए न लड़े। डिटेल नंबर 19, सो जब Bhairava का भविष्य ये तोता प्रेडिक्ट करता है तो 7 कार्ड शो होते हैं एंड इनमें से ज्यादातर कार्ड्स Bhairava के कर्ण होने की ओर इशारा करते हैं, जैसे कि ये चाकू के आसपास सांप का होना जो कि उस नाग का साइन है जिसका पूरा परिवार अर्जुन द्वारा लगाई गई जंगल की आग में जलकर खत्म हो गया था, और फिर वो बदला लेने के लिए कर्ण के पास जाता है। हालांकि कर्ण मना कर देता है पर फिर भी वो नाग कर्ण के तीरों में चुपके से लिपट जाता है। बाकी नेक्स्ट कार्ड में हम सूर्य के आसपास ग्रहों को देखते हैं। अब आपको तो पता ही है कि कर्ण सूर्य पुत्र था। अगले कार्ड में एक छोटा बच्चा अकेला में भी जमीन पर है, जो कि कर्ण के बचपन के उस इंसिडेंट का रेफरेंस है जब उसे उसकी मां कुंती ने गंगा में बहा दिया था। डिटेल नंबर 20, सो दीपिका जब उस टनल के जरिए बाहर निकलती है तब वहां हम उसे एक गेट को खोलते हुए देखते हैं जो कि एक जेल के गेट जैसा है एंड ये रेफरेंस श्री कृष्ण के जन्म का है क्योंकि वो भी जेल से इसी तरह चोरी छुपे बाहर गए थे। बाकी हमें इसी टनल में आग दिखाई जाती है जो कि अगेन श्री कृष्ण के जन्म के उस इंसिडेंट का रेफरेंस है जब उनके पिता उन्हें लेकर यमुना पार गए थे। सो इसके बारे में नाग अश्विन ने भी अपने इंटरव्यू में बोला है।
Yeah. It's fully inspired by the Krishna scene, like how he's taken across the river. Sure. So it was just switching an element. So
detail number 21, तो Bhairava जब अपने आप को इंट्रोड्यूस करते हुए कहता है कि पता है मैं कौन हूं, द ग्रेटेस्ट Bhairava।
The great Bhairava.
एंड भाई इसके जस्ट बाद हमें ये पहिए का स्टेचू गिरता दिखाई देता है, जिसकी की दूसरी तरफ श्री कृष्ण की या श्री हरि विष्णु की मूर्ति है। अब कई सारे लोग इसे देखकर Bhairava को कल्कि मान रहे थे, क्योंकि कल्कि भी श्री कृष्ण का ही अवतार होने वाले हैं। एंड इस स्टेचू को देखकर सबको ऐसा ही लगता है, बट मूवी के एंड में हमें पता चलता है कि Bhairava कल्कि नहीं बल्कि कर्ण है, और इस जगह इस थ्योरी की बैंड बज जाती है। बट भाई अगर आप इस सीन को ध्यान से देखोगे और अपने पर्सपेक्टिव को थोड़ा सा चेंज करोगे तो सब कुछ पानी की तरह साफ हो जाएगा। अब जब ये स्टेचू गिरता है तो आप इस स्टेचू को देखो, ये सेम आर्ट हम इंडियन करेंसी पर भी देख सकते हैं, जो कि कोणार्क उड़ीसा के सूर्य मंदिर के रथ का पहिया है। सो अब आपको तो पता ही है कि कर्ण खुद सूर्य पुत्र हैं और ये उसी का रेफरेंस था। बाकी इसके बाद नेक्स्ट शॉट में हम इस स्टेचू की दूसरी तरफ भगवान विष्णु की मूर्ति को देखते हैं, जहां ये अंकल बोलते हैं कि काशी में भगवान फिर से आ गए।
लौट आए, काशी में भगवान लौट आए।
सो इसके जस्ट बाद हमें दीपिका का ये सीन दिखाया जाता है, जहां आग को पार करते हुए उसके सारे कपड़े जल जाते हैं पर उसे कुछ नहीं होता, जो कि हमें ये बताता है कि एक्चुअल में भगवान आ गए हैं। तो मेरी जान, ये भगवान विष्णु की मूर्ति सुमति के बच्चे के रेफरेंस में दिखाई गई थी, न कि Bhairava के रेफरेंस में। Bhairava के रेफरेंस में तो वो पहिया दिखाया गया था, जो कि उसके सूर्यपुत्र होने की ओर इशारा करता है। बाकी इस सीन को हम यहाँ पर कुरुक्षेत्र का रेफरेंस भी मान सकते हैं, जब कर्ण के रथ का पहिया धरती में धंस गया था और फिर उसने उसे उठाया था। एंड भाई वैसे भी Bhairava को इस पूरे सीन के किसी भी फ्रेम में भगवान विष्णु की मूर्ति के साथ नहीं दिखाया गया है। जब Bhairava दिखता है तो सिर्फ वही दिखता है पहिए के साथ, और जब भगवान विष्णु दिखते हैं तो पूरे फ्रेम में बस वही दिखते हैं। और इसके जस्ट बाद सुमति दिखती है, जिसकी कि गर्भ में कल्कि है। तो इससे ये बात तो क्लियर है कि ये सूर्य मंदिर का पहिया Bhairava के लिए दिखाया गया था, जो कि आगे चलकर कर्ण बनता है। और ये विष्णु भगवान की मूर्ति सुमति के गर्भ के लिए दिखाई गई थी, जो कि आगे चलकर कल्कि बनेगा। डिटेल नंबर 22। सो जब सुमति को ये कन्या इस टनल से बाहर निकालती है तो कॉम्प्लेक्स की सिक्योरिटी आने के बाद वो उसे बोलती है कि तुम दोनों के लिए गुड लक।
तुम दोनों को गुड लक।
अब इस बात के दो मीनिंग होते हैं, एक तो आपको पता ही है और दूसरा ये कि बाहर इसको कायरा मिलती है, जो कि अपने नाम का मतलब गुड लक बताती हैं।
हाय, मेरा नाम कायरा, मेरे पापा ने रखा। किसी भाषा में गुड लक मीनिंग होता है।
सो, अंदर इसने सुमति को कायरा के बारे में ही गुड लक बोला था कि तुम्हारे लिए गुड लक, यानी कि तुम्हारे लिए बाहर गुड लक खड़ी है, यानी कि कायरा। बाकी भाई अब कमेंट में ये मत बोलना कि कुछ भी, क्योंकि भाई मैंने बोला ना कि इस फिल्म की एक एक चीज का मतलब है, कुछ ना कुछ कनेक्शन जरूर है। स्टोरी और स्क्रीन प्ले में बहुत ज्यादा लेयर्स हैं। डिटेल नंबर 23। सो जब राजामौली की एंट्री होती है और जब वो पहली बार Bhairava की कार पर शूट करते हैं तो हमें उनके व्हीकल में गियर की जगह ये दिखता है। अब ये रेफरेंस था बाहुबली का। बाकी इसमें भी राजामौली साहब कैमियो करते हैं और बाहुबली में भी। इसके अलावा राजामौली के व्हीकल के ऊपर अगर आप देखो तो वहां पर एक कैमरा जैसा गन टाइप का कुछ लगा हुआ है। डिटेल नंबर 24। सो यहाँ ये किसी एस्ट्रोनॉट का स्टेच्यू है जो कि किसी स्पेस प्रोग्राम के अकॉर्डिंग पास्ट में यहाँ पर बनाया गया होगा। सो भाई एक्चुअल में तो मेरे को नहीं पता है कि ये किसका है और डायरेक्टर ने इसका हाथ नीचे गिराकर क्या कहने की कोशिश की है, बट मुझे लगता है कि जैसे कॉम्प्लेक्स धीरे धीरे ऊपर जा रहा है लोगों के साथ अन्याय करके लड़कियां खरीद कर, सो अब कल्कि के आने से वो आसमान से सीधा जमीन पर गिरने वाला है। आई थिंक कि ये सीन यही फोरशेडो कर रहा था।
डिटेल नंबर 25। सो इस सीन में जब अश्वत्थामा की एंट्री होती है तो बैकग्राउंड में हम इस बड़े से स्टेचू को देख सकते हैं जो कि फोरशैडो कर रहा था अश्वत्थामा की हाइट को कि वो कितना लंबा है। डिटेल नंबर 26। सो जब Bhairava और अश्वत्थामा की फाइट होती है तो वहां हमें बहुत बार Bhairava के बैकग्राउंड में ये वही पहिए जैसे दिखने वाला कुछ सामान और अश्वत्थामा के बैकग्राउंड में ये बड़ा सा एस्ट्रोनॉट का स्टेचू दिखाया जाता है जो कि अगेन अश्वत्थामा की हाइट को बताता है। साथ ही यहाँ पर हम ये भी मान सकते हैं कि जैसे अश्वत्थामा अलग युग से है या अलग दुनिया से आया हुआ है तो एस्ट्रोनॉट भी तो ऐसा ही करता है, वो भी एक दुनिया से दूसरी दुनिया में जाता है, आई मीन कि एक प्लेनेट से दूसरे प्लेनेट पर। सो ये वाली थ्योरी मेरी पर्सनल थिंकिंग पर बेस्ड है, तो कमेंट में ज्यादा समझ सकते हैं आप। बाकी भाई आज की वीडियो में बस इतना ही, और अब इस वीडियो का पार्ट 2 भी आने वाला है जिसमें कि एक से बढ़कर एक डिटेल्स हैं, तो चैनल को सब्सक्राइब कर लो और नोटिफिकेशन को ऑल पर सेट कर लो। चलो बाय।